बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है कि जब महिला का आठ, साढ़े आठ महीना पूरा हो जाता है और नौवां महीना लग जाता है तो नौवां महीना लगने के बाद उनको जब वो बाथरूम जाती हैं, वॉशरूम का इस्तेमाल करती हैं तो इस लहजे में बैठना चाहिए, इस तरीके से बैठना चाहिए ताकि जो बच्चे का सर है अपने आप उनके प्राइवेट पार्ट के थ्रू बाहर ना निकल जाए। इस बात में कितनी ज़्यादा सच्चाई है, क्या ऐसा हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, इसके बारे में एक कंप्लीट वीडियो बनाई है। अगर ऐसा हुआ भी है तो क्यों हुआ है और ऐसा नहीं हो सकता है तो क्यों नहीं हो सकता है, तो ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो बहुत सारे लोगों को आपने ये कहते हुए सुना है कि आप जब इंडियन टॉयलेट स्पेशली अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अपने पैरों को अच्छी तरह से भींच करके या फिर आपको कंट्रोल्ड मैनर में, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको थोड़ा सा बैलेंस करके अपने आप को बैठना चाहिए ताकि बच्चे का सर आउट नहीं हो जाए। तो इस बात में बहुत हद तक सच्चाई तब होती है जब जब महिला बहुत ज़्यादा एक्टिव होती हैं। अगर आज से 20 साल पहले की बात की जाए तो 20 साल पहले बहुत सारी जो महिलाएँ होती हैं, अगर गर्भवती होती हैं तो वो गर्भ गर्भावस्था में ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा रेस्ट कर रही हैं, वो अपने दिनचर्या में काम को और बढ़ा देती हैं। लास्ट टाइम पे तो वो बहुत मतलब गायों को भी देख रही हैं, भैंसों को भी देख रही हैं, पशुओं को भी चारा चला रही हैं, चक्की चला रही हैं, सारे काम करते हुए उनकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाती थी। इसलिए ऐसा बोला जाता था कि आपको वॉशरूम जाते वक्त अपने पैरों को अच्छी तरह से संभाल के बैठना चाहिए ताकि बच्चे का सर बाहर नहीं निकल पाए। तो इस बारे में तब इसलिए सच्चाई बोली जाती थी क्योंकि पहले जो महिलाएँ होती थी इतना ज़्यादा वर्क करती थी ताकि उनकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है, अगर पेरिनियम मसल की बात की जाए, आपकी जो पेल्विक फ्लोर मसल्स है तो होती हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा लचीली हो जाती थी। सर्विक्स का जो माउथ खुलने में उनको तकलीफ़ नहीं होती थी क्योंकि इतना ज़्यादा वो वर्कलोड में भी रहती थी। लेकिन आज की सिनेरियो कम्प्लीटली डिफरेंट है। आज की सिनेरियो में ये चीज़ें बिल्कुल बदल गई हैं क्योंकि अब जब pregnancy रुकती है तो pregnancy रुकने के बाद सबसे पहले तो आपको बेड रेस्ट कहा दिया जाता है ड्यू टू बहुत सारे रीज़न, क्योंकि जिनकी जेन्युइनली बेड रेस्ट है उनकी मैं बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन आजकल लोग अपने आप को बेड रेस्ट में ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं। जैसे थर्टी मिनट्स की वॉकिंग करनी चाहिए थ्रू आउट द pregnancy, तो वो सब कुछ नहीं कर रहे हैं। तो वो शरीर में जितनी एक लचीलेपन होती है, जितना एक एक्टिवनेस होता है जो कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए फेवरेबल होता है, उतनी कंडीशन वहाँ पर एक्वायर नहीं हो रही है। तो अब की सिचुएशन में क्या दिक्कत आ रही है कि आपके बच्चेदानी का मुंह इतने टाइम पे नहीं खुल रहा है, नौवां महीना लग जाता है तब भी बच्चेदानी का मुंह नहीं खुला होता है, कई बार तो ईडीडी निकल जाती है तब भी बच्चेदानी का मुंह नहीं खुलता है, ना ही किसी तरह के Labor pains के आपके आसार होते हैं तो ये सब इन वजहों से होता है। इसलिए पहले के ज़माने में ये बात सही थी, लेकिन अब इसको नहीं मान सकते हैं। अब तो वेस्टर्न टॉयलेट्स का इस्तेमाल हो रहा है, indian टॉयलेट्स का इस्तेमाल बहुत सारी लेडीज़ नहीं कर रही हैं, मतलब इसको फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, तो ये खतरा तो बिल्कुल भी आपको नहीं है। लेकिन जब अगर indian टॉयलेट का इस्तेमाल होता है तो उससे भी आपके सर्विक्स का माउथ खुलने में काफ़ी आसानी होती है, क्योंकि आप प्रॉपर स्क्वाटिंग कर रहे होते हैं, तो स्क्वाटिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। लेकिन अब इस तरह की कोई भी सिचुएशन नहीं है, ना ही आपको वेस्टर्न indian टॉयलेट में जाना है, बल्कि वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करना है, और वो भी सर्विक्स का माउथ खुलना आजकल में बहुत थोड़ा सा डिफ़िकल्ट भी हो सकता है, क्योंकि इतना ज़्यादा आप एक्टिव नहीं रहते हैं। एक्टिव नहीं रहने की वजह से आपका टाइम पे माउथ नहीं खुलता है। तो इसीलिए इस बात में कुछ सच्चाई है, कुछ नहीं भी सच्चाई है, क्योंकि जिन महिलाओं ने अपने दिनचर्या को काफ़ी एक्टिव रखा है उनके सही टाइम पे सर्विक्स का माउथ भी खुलता है और उनकी नॉर्मल डिलीवरी आज भी होती है, क्योंकि बहुत सारी डिलीवरी आज भी नॉर्मल हो रही है, लेकिन जिसकी रेट बहुत कम है, मतलब जहाँ पर पहले 100% नॉर्मल डिलीवरी हुआ करती थी, वहाँ पर अब सिर्फ 40 से 50% ही नॉर्मल डिलीवरीज होती हैं। तो इस बात में थोड़ी सी सच्चाई पहले थी और अभी भी है, इसको आप 50-50% मान सकते हैं। बाकी अगर आप जानना चाहते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपका सही समय पे सर्विक्स का माउथ खुल जाए, तो आपको मेरी ये वीडियो, दोनों वीडियो मैं यहाँ पर लिंक डाल दूंगी एंड स्क्रीन पे, जो कि आप देख लीजिएगा कि आप क्या-क्या चीज़ें ऐसा खाएंगे जिससे आपके सर्विक्स का माउथ जल्दी खुल जाएगा, बच्चा नीचे जल्दी सरकेगा। और साथ ही साथ अगर आपको प्रसव पीड़ा लाना है, अगर हॉस्पिटल जाने के पहले ही अगर आप चाहते हैं कि सर्विक्स का माउथ पाँच सेंटीमीटर ओपन हो जाए, तो आपको क्या करना चाहिए, दोनों वीडियो की लिंक यहाँ डाल दूंगी, तो प्लीज़ जाके देख लीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World Care.